लेटेस्ट कबरे पाने के लिए सब्सक्राइब करिए हमारी चैनल को दबाईए इस घंटी के बटन को पाएं लेटेस्ट कबरे सबसे पहले खबर है कि पाकिस्तान की इस गोली बारी में बियस एफ के दो जवान शहीद हो गए बता दें पाकिस्तान जम्मू कश्मीर के अखनूर सेक्टर के पर गवाल बाजार को निशाना बना कर गोलाबारी कर रहा है पाकस्तान की इस गोलाबारी के बाद अकहनूर सेक्टर के लोगों को सुरक्षित जिगह पहुंचाया गया है फिलहाल पाकिस्तानी रेंजोर्स की ओड़ से जम्मू कश्मीर के अकहनूर सेक्टर में फाईर रिन की जा रही है और मोटार दागे जा रहे हैं वहीं भारतिय सुरक्षबल भी पाकिस्तान को मूह तोड़ जवा दे रहे हैं। पाकिस्तान द्वारा अंतराश्ट्रे सीमा पर लगातार मोटार दागे जा रहे हैं। वह सीमा वरतीरी हायर्शी इलाकों को भी निशाना बना रहा है। बतादे पाकिस्तान रमजान के पवित चबल सीमा पर मूभ तोड़ जवा देते हैं। तो पाकिस्तान रहेम की भीक मांगने लगता है और फिर मौका पाते ही गोली बारी करने लगता है। वहीं शनिवार को श्री नगर में सुरक्षा बलों पर सिलसेलिवार चार ग्रेनेड हमले हुए जिसमें चार जवानों सहि सहित पांच लोग धायल हो गए। खूंखार आतंकी संगठन जैशे मुहमद ने इन हमलों की जिम्मेदारी ली है। पहला हमला श्री नगर के फत्तह कदल और दूसरा बुद्शाह इलाके में हुआ जहां CRPA भवाहनों को निशाना बनाया गया। इसमें चार जवानों सहित पांच लोग धायल हो गए। तीसरा हमला श्री नगर के जहांगीर चौक में हुआ। यहां टीन स्वामीटर की दूरी से हमले को अंजाम दिया गया। मोमिनाबाद बाता मालू में भी हमले की बात कही डा रही थी लेकिन घटना की जाच के बाद पुलिस ने इस से इंकार क कर दिया। यहां गाड़ी के टायर फटने की सूचना है जिसे ग्रेनेड हमला मान लिया गया था। इससे पहले शुकरवार को कश्मीर में अलग-अलग इलाकों में पांच ग्रेनेड हमले किये गये थे। ग्रेनेड हमले का यहां दौर शनिवार को दूसरे दिन भी जारी किया।